वेलकम बैक तो माई चैनल तो जैसे कि आप देख चुके हैं मैं पूरा मूद होकर रही हूं और यह आजकल चल रहा है ना सब लोग ऐसे केमरे के आगे हाथ लगाते तो मैंने भी कोशिच करी बट आधा ही हाथ लगा फिर दुबारा से कोशिच करी फिर सटे से मैं तयार होकर अगर्वत्ती का पार्टिस में गिरिया था तो यह तीनों की तीनों कोटी मुझे दरजी आंटी को यानी टेलर आंटी को दे कर जानी है तो चट्ट से चुटकी बजागे हम भार चल देता है फिर यह मेरे हाथ में आजाता है बैग उसके बाद सूर्यदेवता के आप भी द बना गई है यह विचत्र प्राणी जो आपको पठ्चाई दिख रही है यह मैं हूं तो मैं जा रही हूं दरजी आंटी के पास यानिकी टेलर आंटी के पास यह सामने के बालकनी मुझे इतनी जादा पसंद है बहुत जादा पसंद है मेरा बड़ा मन करता है यहां पर जादान उठाला है आए थिंग सामने लेगर का फिर यहां मुझे मिल जाती है मेरी सखी यानिकी मेरी दोस्त तो यह लेगर आरी है काजुबदाम आज जो नंदू है वह अपनी इंस्टिटूट से ट्रेनिंग में जारे ट्रेनिंग में उसकी जॉब की ट्रेनिंग है तो व पूरी फैमिली नंदू की गई थी नंदू को छोड़ने बस स्टैंड तक तो सारा काफी सदा इमोशनल टाइम हो रहा था तो अभी तो मैं इतना बोल भी नहीं पा रही थी मतलब मैं खुद इतना इमोशनल हो गई थी बहुत रोना आ था क्योंकि नंदू कभी भी ऐसे इत बिल्कुल लाल हो गया और नंदू मेरी बैस्वन की छोटी बैन है जिसका नाम है काजल तो यह काजल अपना पैसो से भरा हुआ बैक नंदू को देते हुए जो कि पैसो से भरा हुआ नहीं है इसमान है जस्ट किडिंग तो यहां पर भी बहुत आस्वों से भरीवी आखे नहीं थी फिर उसके बाद हम यहां पर आते हैं बस के अंदर नंदू को नीबू चटाते हुए क्योंकि उसको उल्टी वगरा हो जाती है बट वो मा की ममता होती है ना तो इसलिए वो लेकर आये थे बट एसी वाली बस है उल्टी उल्टी कोई दिक्कत नहीं होगी फिर यह फैमली अगर आपको यह ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें और शेयर करना ना भूले तो यह ब्लॉग काफी ज़दा इमोशनल होता मतलब था ही इमोशनल बट मैने उसको इमोशनल नहीं होने दिया क्योंकि वो एक अच्छे काम के लिए जा र अच्छे से अच्छे से आया फिर वापस तो बस यही सब था अगर आपको यह ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले शेयर करना ना भूले और मातरानी आप सब पर अपनी क्रिपा बनाए रहे